आज के इस लाइव वीडियो में विशेष बात करनी है अभी तक का जो घटनाक्रम रहा आंदोलन का, कोयलांचल के साथ साथ पूरे झारखंड राज्य ने देखा कि ठीक दिसंबर महीना में राज्य सरकार द्वारा कुछ बाहरी राज्य की भाषाओं को धनबाद और बोकारो जिले में अंगीकृत किया जाता है। उसके बाद एक जोरदार विद्रोह होता है, मानव श्रृंखला होती है, रन फॉर खतियान होता है, विधानसभा घेराव होता है, सत्याग्रह होता है, अनगिनत जनसभाएं होती है, अनगिनत रैलियां होती है, तब जाकर गवर्नमेंट झुकने का कार्य करती है। लेकिन आप देख सकते हैं, अगर आप शहर में चले जाएं, हजारीबाग, धनबाद, रांची, जमशेदपुर, गिरिडीह, बोकारो, जामताड़ा, दुमका, किसी भी शहर में चले जाएं, उस जिला के मुख्यालय में जो मुख्य सड़कें हैं, आपको 1932 का खतियान बड़े बड़े बैनरों के साथ, मुख्यमंत्री के फोटो के साथ दिखेगा। चलिए, वो उनकी गवर्नमेंट है, जाहिर सी बात है, उनको हक बनता है, लेकिन ऐसा ना हो कि आंदोलन के इतिहास को दफन कर दिया जाए, आंदोलन के इतिहास को खत्म कर दिया जाए और आंदोलनकारियों के संघर्ष को, यातना को, प्रताड़ना को समाप्त किया जाए। जी हाँ, ये बात मैंने मेरे जहन में भी कभी नहीं आई थी। मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं कभी आ, लाइव आकर आंदोलनकारी साथियों से कभी इस बात के लिए अपील करूंगा कि इस आंदोलन में अब तक जो भी घटनाक्रम हुआ है उसे आप लोग किताबों में जगह दें। मैंने कभी नहीं सोचा था, लेकिन आ, कुछ दिन पूर्व मैं कुछ अति वृद्ध वकीलों के साथ बैठा था जो झारखंड से संबंध रखते हैं, झारखंडी हैं। वे कहते हैं कि निर्मल दा के साथ, विनोद बाबू के साथ आंदोलन किए हैं, गुरुजी से परिचित हैं और कॉमरेड साहब से परिचित हैं। उन्होंने कहा कि जयराम बाबू, एक चीज आपने नोटिस नहीं किया, हेमंत बाबू पूरी तरह से श्रेय ले रहे हैं, सरकार पूरी तरह से आभार यात्रा के माध्यम से श्रेय ले रही है। हमने कहा सर इससे क्या होगा? बोला इससे होगा क्या नहीं, आने वाले भविष्य में जब किताब में दिखा जाएगा, लिखा जाएगा, तो इस आंदोलन का जिक्र और आंदोलनकारियों का जिक्र कहीं नहीं होगा। आप देख सकते हैं जिस दिन आ, कुछ मुख्यमंत्री के आह्वान पर पूरे राज्य से उनके समर्थक आते हैं रांची, जिसमें विशेषकर सिमडेगा जो दक्षिणी छोटा नागपुर है, हालांकि नैतिक समर्थन सबका रहा है, लेकिन इस आग जलाने का काम कोयलांचल ने किया है। उन, उनसे जब मीडिया वाले पूछते हैं तो वो क्या कहते हैं, सिमडेगा कोई साथी हैं कि मुख्यमंत्री ने हमें बुलाया है कि आप लोगों ने आंदोलन किया था, बत्तीस हम लागू कर दिए, इस टाइप से कुछ बयान आता है। जबकि सभी जानते हैं यह आंदोलन अगर भाषा का छेड़छाड़ धनबाद बोकारो में नहीं होता तो हो सके साथी आप लोग बुरा ना मानिए, यह आग नहीं धधकती। क्यों नहीं धधकती? क्योंकि शोषित वंचित लोग ही आंदोलन करते हैं। और आज अगर सबसे ज्यादा झारखंड में कोई जिला शोषित वंचित है तो धनबाद बोकारो। तो इसलिए आज देखिए मुख्यमंत्री महोदय क्या बयान देते हैं, अब मुख्यमंत्री के टीम के दल के साथी क्या बयान देते हैं और जो जिनको बुलाकर लाए हैं वे लोग क्या कह रहे हैं कि आंदोलन आपने किया था। कहा भाई हम समर्थन, हम सबका स्वागत करते हैं, लेकिन आप ईमानदारी से कहिए जो लोग उस दिन मीडिया के बाइट में दिखे उन्होंने कब आंदोलन किया था? मुख्यमंत्री के नाम का उन्होंने एक विरोध में नारा नहीं लगाया था। और हम लोग 30 जनवरी को लाखों की संख्या में माएँ बहनें हमारी मानव श्रृंखला में खड़ी थी। तो इसलिए उस वकील ने, उनकी उम्र मुझे लगता है 79, उन्होंने खुद कहा मेरी उम्र 79 वर्ष है। उन्होंने कहा जयराम बाबू इस पर आप क्या सोचे हैं, एक भी किताब आपका छपा कि नहीं इस आंदोलन को लेकर, आपने, आप लोगों ने कुछ लिखा कि नहीं लिखा? खैर आप तो अच्छे पढ़े लिखे हैं, आपको लिखना चाहिए, लेकिन आपको तो टाइम नहीं मिलता, इसीलिए आप कम से कम अपने साथियों से कहिए वो कुछ लिखे हैं। क्योंकि उस समय कल्पना कीजिए आज से 50 साल बाद उस समय आंदोलनकारी और उस समय जो भी साथी हैं, चाहे jairammahato रहे, वो स्कॉर्पियो में चढ़ा हुआ भाषण कोई नहीं याद करेगा। उस समय सरकार की डायरी में क्या लिखा रहेगा, 1932 कौन लेकर आए हैं, ना सरकार लेकर आई है। और आंदोलन कहाँ हुआ है, सिमडेगा के लोगों ने किया है। धनबाद, बोकारो, कोयलांचल खत्म हो जाएगा। और कहा ही गया है, नेपोलियन बोनापार्ट ने बड़ी सुंदर कहा है, इतिहास झूठों का संग्रह होता है, सत्ता जिसकी होती है वह झूठ मूठ कुछ भी संग्रह कर सकती है। <coughs> तो इसलिए मैं तमाम साथियों से अपील करना चाहूंगा, निवेदन करना चाहूंगा, आप कम से कम, जरूरी नहीं अब ठीक है आंदोलन हुआ है, एक साल से हो रहा है, 1932 का परिणाम क्या हुआ वो मायने नहीं है, प्रयास का भी इतिहास होता है। ऐसा कहीं नहीं है कि परिणाम का इतिहास लिखा जाता है, प्रयास का भी इतिहास लिखा जाता है। हाँ, परिणाम का सम्मान होता है, परिणाम को लोग यादगार बनाकर रखते हैं, लेकिन प्रयास को भूल नहीं सकते हैं। चलिए ठीक है, अभी तक क्या हुआ नहीं हुआ, लेकिन इस प्रयास को आप जाया नहीं जाना चाहिए। इसलिए मैं सभी आंदोलनकारी साथियों से अपील करना चाहूंगा, इस आंदोलन का इतिहास आप अपने शब्दों में स्वयं लिखें मेरे साथियों, नहीं तो देख सकते हैं। और इतिहास गवाह है, राजाओं के बड़े-बड़े शौर्य गाथाएं लिखे मिलेंगी, लेकिन किसान की कोई गाथा नहीं है। बड़े-बड़े अपने समय के महलों की गाथाएं मिलेंगी, लेकिन उस मजदूर की नहीं जिसने उस महल को बनाने के लिए कार्य किया है। इसलिए मैं आप सभी से निवेदन करना चाहूंगा, जिन्होंने पूरे साल भर आंदोलन में सहयोग किया है, समर्थन किया है, लड़ा है, चार पंक्ति ही सही इस आंदोलन के विषय में लिखिए साथियों। और आप देख सकते हैं, बुरा मत मानिएगा, कुछ लोग बिल्कुल अमरेश दा जनगणना होनी ही चाहिए, तो इसलिए बुरा मत मानिएगा। मैं एक उदाहरण देना चाहूंगा, कुछ लोग चुहाड़ विद्रोह के नायक रघुनाथ महतो, उनको इतिहास से माने आ, क्या कहें, चुहाड़ आंदोलन को कुछ लोग माने कह रहे हैं कि इतिहास में था ही नहीं। तो इसलिए इतिहास को कभी भी मिटाया जा सक मिटाया जा सकता है और लोग तुले हैं।
और जो वर्तमान मुख्यमंत्री हैं वो जानते हैं वो किस मानसिकता के हैं, आप लोग जान ही रहे हैं। बिल्कुल किशोर बाबू, इसलिए चार पंक्ति लिखिए। आप देख सकते हैं अठारह तारीख को विनोद बाबू की पुण्यतिथि आएगी। विनोद बिहारी महतो जो झारखंड मुक्ति मोर्चा के संस्थापक अध्यक्ष थे, आप दिखाइएगा तो उनका नाम का कहाँ केक बटेगा और हम आपको दिखा देंगे। पहला बात, हम गुरुजी का सम्मान करते हैं, नतमस्तक करते हैं, लेकिन देखिएगा वे जीवित हैं, लेकिन उनकी फोटो पर हमारा माने धनबाद में जो झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकर्ता हैं उनकी फोटो पर केक खिलाते हुए उनका जन्मदिन मनाते हैं। लेकिन विनोद बिहारी महतो का हमको लगता है धनबाद बोकारो के बाहर झारखंड मुक्ति मोर्चा के संस्थापक अध्यक्ष कहीं नहीं। इतिहास को याद रखिएगा। इसलिए मैं निवेदन करना चाहूंगा, जो परिस्थिति सामने दिख रही है आज, आज आप, आप आज हम जानते हैं कि भाई आंदोलन बलियापुर में कौन साथी आगे थे, आ, बरवड्डा में कौन साथी आगे थे, कसमार में कौन आगे थे, जरीडीह में, फुसरो में, बेरमो में, डुमरी में, बगोदर में, नावाडीह में, पीरटांड़ में, तोपचांची में। लेकिन किताब में अगर नहीं है तो बीस साल बाद कोई मूल्य नहीं रहेगा, कोई मूल्य नहीं रहेगा साथियों।